दिन जल्दी जल्दी ढलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। होना पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो है दूर नहीं। या सोच थका दिन का पंछी भी जल्दी जल्दी चलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे। यह ध्यान परों में चिड़ियों के भरता कितनी चंचलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। मुझसे मिलने को कौन विकल मैं हूँ, किसके हित चंचल, यह प्रश्न शिथिलता करता पद को भरता उर में विभलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। जय हिंद मेरे प्रिय दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel Awadh academy पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारी upgk की क्लास चल रही है। upgk की श्रृंखला में हम अपने कदम को आगे बढ़ाते हुए आज की हमारी क्लास का जो टर्म है ये है आज की हमारी क्लास नाइन। क्लास नाइन है। आज हम बात करेंगे यूपी की नदियों के बारे में। यूपी की नदियों के बारे में, यूपी की जो नदियां हैं, उत्तर प्रदेश में जो नदियां हैं, आज उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले उत्तर, जो उत्तर प्रदेश में जो नदियां आई हैं उनका उद्गम का स्रोत कहाँ है या कहाँ से उद्गम होकर आई हुई हैं, हम इसी बारे में पहले अपने सबसे पहले इसी कड़ी में चर्चा करेंगे। तो आज हम बात करते हैं सबसे पहले उद्गम स्रोत के आधार पर। उद्गम स्रोत के आधार पर, उद्गम स्रोत के आधार पर, ठीक है। उद्गम स्रोत के आधार पर बात करें बाबू तो पहला जो है, कुछ हमारी नदियां हिमालय से होकर आती आई हैं। कहाँ से होकर आई हैं? हिमालय से, ठीक है। हिमालय से कौन कौन सी नदियां हैं? तो भैया गंगा है, आपकी यमुना है और रामगंगा है। कौन सी? रामगंगा है, घाघरा है, ठीक है। घाघरा को आगे जाके अयोध्या में सरयू के नाम से जाना जाता है, ठीक है। घाघरा है और गंडक नदी है। कौन सी? गंडक नदी है, ठीक है। ये हिमालय से होकर आई हैं। और अगर हम बा-, आगे बात करें तो कुछ हमारी नदियां जो हैं वे मैदानी भाग से भी आई हैं। कहाँ से? मैदानी भाग से। मैदानी भाग से कौन कौन सी नदियां आई हैं? तो मैदानी भाग से आपकी आने वाली नदी है गोमती है, सई नदी है और वरुणा है, ठीक है।
गोमती, सई नदी और वरुणा, ये तीन नदियां आपकी यूपी में आई हैं जो मैदानी भाग से आई हैं। और तीसरा जो स्रोत है वो दक्षिण का पठारी क्षेत्र है। कहाँ का? दक्षिण का पठारी क्षेत्र। दक्षिण के पठारी भाग से भी नदियाँ हमारी तरफ आई हुई हैं और वो आने वाली नदियाँ हैं चंबल, चंबल नदी है, सिंध नदी है, सिंध है, और कौन सी है बेटा? बेतवा है, सिंध है, बेतवा है, केन है, ठीक है बाबू, केन है और सोन नदी है। कौन सी नदी है? सोन नदी है। ये नदियाँ आपकी वो निकल कर आई हुई हैं, ये उसके जो है मेन स्रोत हैं, ठीक है, उद्गम के आधार पे इनके स्रोत हैं। अगर हम बात करें तो सबसे पहले गंगा नदी की बात करते हैं। गंगा नदी की अगर हम गंगा नदी की चर्चा करें तो गंगा नदी यूपी के यूपी के 28 जिलों से होकर गुजरती है। कितने जिलों से? 28 जिलों से होकर गुजरती है, ठीक है, ठीक। कितने जिलों से होकर गुजरती है बाबू? तो 28 जिलों से होकर गुजरती है। गंगा की लंबाई की बात करें तो भैया इसकी जो लंबाई है वो है 1450 किलोमीटर। कितना? 1450 किलोमीटर ये यूपी में है। गंगा की जो लंबाई है उत्तर प्रदेश में वो है 1450 किलोमीटर। अगर गंगा के अन्य नाम की बात करें तो अन्य नाम भी इसका है, क्योंकि हर जगह गंगा को गंगा के नाम से ही नहीं जाना जाता। इसको पद्मा भी कहा जाता है, जाह्नवी भी कहा जाता है, ठीक है, जाह्नवी भी कहा जाता है और देव नदी भी कहा जाता है, ठीक है। ये जाह्नवी जो है जाह्नवी ऋषि के नाम पर इसका नाम पड़ा हुआ है, ठीक है बाबू, ठीक, ठीक है। अगर गंगा की, अगर गंगा को हम देखते हैं तो गंगा जो है हरिद्वार से, गंगा जो है हरिद्वार से मैदानी भाग में, मैदानी भाग में प्रवेश करती है, ठीक है। कहाँ से प्रवेश करती है बाबू? तो हरिद्वार से मैदानी भाग में प्रवेश करती है और ये उत्तराखंड, उत्तराखंड, ठीक है, जिसे उत्तरांचल कहते हैं, ठीक है, इसका नाम है उत्तरांचल, ठीक है, उत्तरांचल। उसके बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, फिर जाती है बिहार, ठीक है, बिहार, बिहार के बाद जाती है झारखंड, कहाँ पर? झारखंड में। झारखंड के बाद चली जाती है सीधा आपके पश्चिम बंगाल, कहाँ चली जाती है? पश्चिम बंगाल से होकर गुजरती है और सीधा जाके बंगाल की खाड़ी में जाके गिर जाती है। ठीक है, कहाँ विलीन हो जाती है? बंगाल की खाड़ी होते हुए गंगा सागर में, गंगा सागर में समाहित हो जाती है। ठीक है, गंगा सागर में समाहित हो जाती है। इतने राज्यों से होकर गंगा जाती है। और गंगा का अगर हम उद्गम की बात करें तो गंगा का उद्गम गंगोत्री से हुआ है। ठीक है, गंगोत्री से गंगा जी का उद्गम हुआ है। ठीक, अगर हम बात करते हैं गंगा नदी के तट पर, तट पर प्रमुख शहर, प्रमुख शहर की बात करते हैं, गंगा नदी के तट पर प्रमुख शहर की बात अगर हम करें तो हमारे गंगा नदी पे बहुत प्रसिद्ध शहर हैं, जिसमें सबसे पहले नाम आता है प्रयागराज, जिसे जहाँ पर देवप्रयाग है, गंगा और यमुना का संगम है। दूसरा जो नाम आता है वो वाराणसी है, जिसे भगवान शिव की नगरी कहा जाता है, काशी के नाम से भी जाना जाता है। और तीसरा जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध शहर है वो है कानपुर। कानपुर को राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा भी कहते हैं। ठीक है, तो इन शहरों से होकर गुजर, गुजरती है। ठीक है, और गंगा को सर्वाधिक प्रदूषित जो है, गंगा सर्वाधिक प्रदूषित है कहाँ से? तो भैया गंगा इतनी ज़्यादा प्रदूषित पहले से नहीं है। गंगा सर्वाधिक प्रदूषित, गंगा सर्वाधिक प्रदूषित कानपुर से होती हैं। ठीक है, कहाँ से? कानपुर से। कानपुर से सबसे ज़्यादा प्रदूषित होती हैं। ठीक है, कानपुर से प्रयागराज तक जो है ये सबसे ज़्यादा प्रदूषित होती हैं। ठीक, क्योंकि वहाँ चमड़े की मिल है, वहाँ से भी प्रदूषित, यहाँ से पूरा नाले का पानी सब कुछ जाता है तो जाके प्रदूषण को फैला देता है। यहाँ से गंगा जी का जो पानी है वो प्रदूषित हो जाता है। बाकी गंगा जी का पानी तो इतना निर्मल है कि उसको चाहे जितने दिन तक रखे रहो, कभी भी ना तो उसमें से स्मेल आई आएगी और ना ही कीड़े पड़ेंगे, लेकिन प्रदूषित हो जाने के कारण उसमें कुछ ना कुछ स्मेल आने लगती है। ठीक है, अगर हम सबसे अधिक प्रदूषण की बात करें, ठीक है, तो जो गंगा का सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा प्रदूषित भाग, प्रदूषित भाग है कहाँ से है? तो भैया गंगा का जो सबसे ज़्यादा प्रदूषित भाग है वो कानपुर से, कानपुर से वाराणसी तक है। कहाँ से? कानपुर से वाराणसी तक सबसे ज़्यादा इसे प्रदूषित भाग कहा गया है। ठीक है, और वेटलैंड एरिया के नाम से किसे जाना जाता है भैया? तो भैया वेटलैंड एरिया, गंगा के किनारे को वेटलैंड एरिया भी कहा जाता है। ठीक है, वेटलैंड एरिया, वेटलैंड एरिया को जो है ब्रज घाट से, ब्रजघाट से, ठीक है, नरोरा तक, ब्रजघाट से नरोरा तक का जो भाग है उसे वेटलैंड एरिया के नाम से जाना जाता है। ठीक है, वेटलैंड एरिया के नाम से जाना जाता है। गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी की अगर हम बात करें तो सहायक नदी, सहायक नदी आपकी कौन सी है? यमुना है। गंगा की सहायक नदी यमुना है। ठीक है, यमुना का जो उद्गम है यमुनोत्री से हुआ है। शिवालिक पर्वत की श्रेणी के यमुनोत्री से यमुना का उत्पत्ति हुई है और गंगोत्री से गंगा की उत्पत्ति हुई है। ठीक है, यमुनोत्री की अगर हम बात करें तो यह यूपी के 20 जिलों, 20 जिलों को, 20 जिलों को क्या 20 जिलों से, 20 जिलों से प्रवाहित होती है। ठीक है, कितने जिलों में? उत्तर प्रदेश के 20 जिलों में यमुना का प्रवाह है। ठीक है, और आके जाके यहाँ देवप्रयाग में मिल जाती है गंगा के साथ, जहाँ पर देवप्रयाग बनाती है, संगम बनाती है, और यहाँ पर गंगा यमुना सरस्वती तीनों नदियों का संगम हो जाता है। अगर हम आगे बात करें तो अगली हमारी नदी है रामगंगा। कौन सी है? रामगंगा। रामगंगा के अगर हम उद्गम की बात करते हैं, किसकी उद्गम की बात करते हैं तो दूधातोली, कहाँ से? दूधातोली, दूधातोली उत्तराखंड से, उत्तराखंड से जो है दूधातोली उत्तराखंड से इसका उद्गम हुआ है। ठीक है, यह गंगा में, गंगा में कहाँ पर? कन्नौज के पास। कहाँ, कहाँ पर बाबू? कन्नौज के पास गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक है, गंगा नदी में क्या कर जाती है? मिल जाती है। ठीक है, कहाँ पर? कन्नौज के पास। ठीक है, और जो रामगंगा है, रामगंगा का यूपी में, उत्तर प्रदेश में जो प्रवेश है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में बिजनौर जिले में, ठीक है, कहाँ पर? बिजनौर। ठीक है, उत्तर प्रदेश के बिजनौर से प्रवेश करती है ये। कहाँ से प्रवेश करती है? बिजनौर से, उत्तर प्रदेश के बिजनौर से जो है ये यूपी में प्रवेश करती है। और इस नदी के किनारे एक पार्क भी है। कौन सा पार्क है? आपने सुना होगा, Jim Corbett, Jim Corbett national park, Jim Corbett national park. ठीक है, यह जिम कार्बेट नेशनल पार्क से होकर गुजरती है।
ठीक है, होकर गुजरती है। कौन? Ramganga, Jim Corbett national park से होकर गुजरती है। अगर रामगंगा के सहायक नदियों की बात करें, किसकी बात करें? सहायक नदियों की। सहायक नदियों की बात करें तो इसकी सहायक नदियाँ कोह है, गंगन है, ठीक है, गंगन है और आरिल है। कौन कौन सी है? कोह है, गंगन है और आरिल है। ठीक है, अगली हमारी नदी है शारदा नदी। शारदा नदी, ठीक है, चलो शारदा नदी के बारे में बात करें उसके पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर लो। दोस्तों देखते हैं कि आप लोग दोस्तों में शेयर नहीं करते, शेयर करो, लाइक करो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। ठीक है, आपके, आप अपना कमेंट भी हमें दो, क्योंकि आपका कमेंट ही तो हमें अच्छाई बुराई के बारे में तो बताता है कि हम क्या अच्छा कर रहे हैं, बुरा कर रहे हैं, हमारी क्लास पसंद आ रही है कि नहीं पसंद आ रही है, ये सारी चीज़ें आपके कमेंट के माध्यम से ही हमें मिलती है। ठीक है, तो आगे बात करते हैं हम शारदा नदी की। शारदा नदी का जो उद्गम है, ठीक है, उद्गम जो है शारदा नदी का उद्गम मिलाप ग्लेशियर, कहाँ से? मिलाप ग्लेशियर, ठीक है, कहाँ से? मिलाप ग्लेशियर, ये भी उत्तराखंड में है। ठीक है, उत्तराखंड में है मिलाप ग्लेशियर, उत्तराखंड से इसका उद्गम हुआ है। इसका जो अन्य नाम है, इसका अन्य नाम भी है, इसके दूसरे नामों से भी जाना जाता है। तो शारदा को काली के नाम से, काली नदी या गौरी गंगा, ठीक है, गौरी गंगा या महाकाली के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, शारदा नदी को गौरी गंगा, काली या महाकाली नदी के नाम से भी जानते हैं। इसका उत्तर प्रदेश में, यूपी में, ये पीलीभीत जिले में, कौन सा जिला? पीलीभीत, ठीक है, पीलीभीत जिले से, जिले से इसका प्रवेश करती है। ये नदी उत्तर प्रदेश में पीलीभीत जिले से प्रवेश करती है। ठीक है, कहाँ से करती है प्रवेश? तो कौन सी नदी? शारदा नदी कहाँ से करती है प्रवेश? तो पीलीभीत से करती है। अगर हम अगले टॉपिक की बात करें, इसे एक आके मिलती कहाँ है? तो भैया यह जो है, यह घाघरा, घाघरा जिसे सरयू कहते हैं, ठीक है, क्या? सरयू नदी जिसके किनारे अयोध्या शहर बसा हुआ है, ठीक है, सरयू नदी में कहाँ पर मिल जाती है? सीतापुर में, सीता, सीतापुर के पास, ठीक है, सीतापुर के पास मिल जाती है। ठीक है, सीतापुर कहाँ है? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के पास में है सीतापुर। ठीक है, लखनऊ से लगभग चालीस पचास किलोमीटर की दूरी है। ठीक है, इसकी अगर हम सहायक नदी की बात करें तो भैया सहायक नदी की है जो है, शारदा की जो सहायक नदियां हैं वो है सूरज, कौन है? सूरज है, गोरी कुंड है, कौन है? गोरी कुंड है, ठीक है, या गोरी कुंडी भी ना, कुंडी के नाम से भी जाना जाता है। और क्या है? फुलहर झील है, सॉरी गोरी है, गोरी है, कुंडी है, गोरी नदी, कुंडी नदी और रामगुण नदी, रामगुण नदी, ठीक है, ये नदियां जो है इसकी सहायक नदी हैं। ओके, चलिए हम अपने अगली नदी की बात करते हैं। अगली नदी है हमारी गोमती। गोमती नदी, नदी के किनारे जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध शहर है, जानते ही होंगे आपका नवाबों का नगर लखनऊ है। गोमती नदी के हम उद्गम की बात करें, उद्गम की अगर हम गोमती नदी के बात करते हैं तो इसका उद्गम जो है गोमत ताल, गोमत ताल या माधो ताल, ठीक है, उसे माधो ताल भी कहते हैं, माधो ताल या फुलहर झील के नाम से भी जाना जाता है, फुलहर झील से हुआ है। इसका जो उद्गम हुआ है इससे हुआ है। और ये कहाँ है? ये है भैया पीलीभीत में। कहाँ पर है? तो पीलीभीत में है, ठीक है, पीलीभीत में है। इस नदी को, किसको? गोमती नदी को, ठीक है, गोमती नदी को ऋषि की, ऋषि कौन ऋषि? ऋषि वशिष्ठ की, ठीक है, जिसे गुरु वशिष्ठ कहते थे, ऋषि वशिष्ठ की कन्या कहा जाता है, ठीक है, कन्या कहा जाता है। गोमती नदी को जो है ऋषि वशिष्ठ की पुत्री कहा जाता है, ठीक है, किसकी पुत्री? ऋषि वशिष्ठ की पुत्री कहा जाता है, ठीक है। गंगा में जो है यह गंगा में कैभी मतलब सैदपुर गाजीपुर में, ठीक है, सैदपुर गाजीपुर के पास में, गाजीपुर के पास में जाकर मिल जाती है, ठीक है। कहाँ मिल जाती है? सैदपुर गाजीपुर के पास में मिल जाती है, ठीक है। किस में मिल जाती है? गंगा में मिल जाती है। कौन? गोमती, ठीक है। तो ये जाकर यहाँ पर मिल जाती है। अगर हम इसे, इसके किनारे बसे शहरों की बात करें, ठीक है, बसे शहर की बात करें जो प्रमुख शहर हैं, तो भैया दो प्रमुख शहर हैं। एक है लखनऊ, जिसे नवाबों की नगरी और उत्तर प्रदेश की राजधानी कहा जाता है, और दूसरा है जौनपुर। जौनपुर जो है जौना खां की स्मृति में बसाया गया था, ठीक है, बसाया गया था। अगर हम इसके सहायक नदी की बात करें, किसके? गोमती की, ठीक है, किसकी नदी की बाबू? गोमती की। गोमती की सहायक नदी की बात करें तो इसकी सहायक नदी सई नदी है, चोहा है, कौन है? सई नदी है, चोहा है, आंध्र चाहा है, ठीक है, कौन है? आंध्र, आंध्र चाहा है और सुखेता है।
ठीक है, सुखेता है, ठीक है। ये जो नदियां हैं इसकी सहायक नदियां हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, आ, बात करते हैं। अगली नदी है हमारी घाघरा, ठीक है। कौन सी नदी है? घाघरा। इसको किस नाम से जानते हैं? सरयू, ठीक है, सरयू या सरजू नदी, कहीं कहीं सरजू भी इसको बोलते हैं, ठीक है। इसका जो उद्गम हुआ है, सरयू नदी का जो उद्गम हुआ है, सरयू नदी का जो उद्गम हुआ है वो मापचा चुंग चुंग चुरगा, ठीक है, मापचा चुनगा, ठीक है, ये हुआ है, ये है आपका तिब्बत में, ठीक है, तिब्बत के पठारी भाग में है, ठीक है। यह तीन देशों में बहती है। कितने देश में? तीन देश में, ठीक है। घाघरा जो है तीन देश में बहती है, वो है चीन है, नेपाल है और भारत है। तीन देश कौन कौन से हैं? चीन है, नेपाल है, भारत है। इसके अगर हम बात करें भाई, अन्य नाम भी होगा, क्योंकि जब एक से ज़्यादा जगहों पर सब जगह तो एक ही नाम दिया नहीं जाएगा। तो भैया इसका नाम जो है करनाली, करनाली और कोणीपाली, क्या? कोणीपाली, ठीक है, करनाली या कोणपाली के नदी के नाम से भी जानी जाती है। कौन? घाघरा, जिसे कहते हैं सरयू नदी। अगर हम इसके सहायक नदी की बात करें, किसकी सहायक नदी जो इसका सहयोग करती है, सहायक नदी की बात करें तो सहायक नदी है शारदा है, राप्ती है, कौन सी है? राप्ती है, बूढ़ी गंगा है, बूढ़ी गंगा है, ठीक है, शिखा है, शिखा है और तमसा है, ठीक है, ये इसकी सहायक नदी है, ठीक। गंगा में बिहार के रेवालगंज में, ठीक है, या कहाँ? गंगा में, गंग कहाँ पर? गंगा में बिहार के, बिहार के रेवालगंज में, रेवालगंज में मिलती है ये, ठीक है, या बिहार के रेवालगंज में जाकर गंगा में मिल जाती है, गंगा में विलीन हो जाती है। और इसकी कुल लंबाई की अगर हम बात करें तो इसकी कुल लंबाई 1080 किलोमीटर है, ठीक है, 1080 किलोमीटर है। और यूपी के प्रमुख नगर की बात करें, प्रमुख नगर की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, यूपी के प्रमुख नगर की अगर हम बात करें तो भैया यूपी का प्रमुख नगर पहला तो है जिसे श्री राम जन्मभूमि कहते हैं, ठीक है, श्री राम जन्मभूमि मतलब अयोध्या, ठीक, कौन? अयोध्या, ठीक है, श्री राम जन्मभूमि अयोध्या, अयोध्या, ठीक, अयोध्या जानते ही हो, इसी नदी के किनारे बसा है भैया। कहाँ है? इसी नदी के किनारे है। किसके? मतलब सरयू नदी के किनारे है। ओके, चलो तो आज के अपने वीडियो में इतनी ही, बाकी कुछ नदियों के बारे में आगे चर्चा करेंगे कल के वीडियो में। फिर कल मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, स्वस्थ रहो, मस्त रहो।